ग्राइन ब्राज शाखा पाज को ये गुप्त जानकारे मिले थे कि गोवन्शों से भरा ट्रक परिसर से जा रहा है जिसके पश्चाद रेड हैंड कारवाई कर पुलिस द्वारा समनी ट्रक को पारडी परिसर में पगड़ा गया और 24 गोवन्शों को मुक्त कराया गया वही सागी की जाज पारडी को लिस्ट कर रही है इसलिए हमारी टीम छे थारी को रात को पारडी और कामठी एरिया में गस्त कर रही थे तो उनको जानकारी में लेंगे ट्रक क्रमांक जो है एमेच चालीस वाई 901 इसमें उच जानवर गोवन्श जानवर जो है वह ट्रांसपोर्ट किये जा रहे तो उन्होंने ट्रैप लगा के वह पारडी एरिया पुली स्टेशन के एरिया में वह पकड़े उसमें कुल चोबीच जानवर थे और कुल मुद् देमाल करीबन 22 लाग 2000 रूपए का हुआ पकड़ने के बाद जानवर वह जो लाखनी गोश आला है वहाँ वह जमा करके फिर पुली स्टेशन में गुनाद अकल किया गया है इस कारवाई में जो हमारी यूनिट के थे वह PSI कोहड़े, PSI रोटे, राजु टाकर करकर परड एंथोनी, हेड कॉंस्टेबल यादव और इतर सारे लोग थे, यह जो कनान के आगे जहां जैनवर का बाजार भरता है, वड़त वड़त या ऐसा कुछ नाम है, वहाँ से यह माल निकला था और ड्राइवर के मताबिक यह अकोला जा रहा था, तो हमारे तावे में जो हर दो आरूपी मिले, उसमें एक ड्राइवर था, जिसका नाम था, सयद अब्दुलिये, साइनगर नए कामठी पुली स्टेशन का क्लीनर था, मिश्का आलंग वल्ट मिश्क मुमद महमो दिये, जो बुन कामठी के पुली स्टेशन में अंतरकत आता है, आक आता, और इनका कहना था कि माल जो है, जो इकबाल कुरेशी, जो है, भाजी बंटी, जुनी कामठी के एरिया में रहने वाले हैं, उनका था, तो उनके कहने के मुताबी ये माल अकोला जा रहा था, लेकिन लगता नहीं अकोला जा रहा था, ये नाकपुर सेटी में ही उसका यूज करने के कि में पैसी बंटी, जो इकने के यूज करने के लाईशन के लिë बंटी